तो चलिए स्वागत करते हैं आप सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों का आपके अपने YouTube channel DK technical Gya में। तो बहनों, आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। जैसे कि अगर आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में THR का फॉर्म भरने जा रहे होंगे इस 18.0 वाले अपडेट में, तो आप लोगों को यहाँ पे एक ऑप्शन शो कर रहा है जो होम पेज पे ही आप लोगों को देखने को मिल जाएगा कि यहाँ पे जो THR का फॉर्म है जिसमें कि जो भी लाभार्थियों की संख्या है वो यहाँ पे ज़ीरो दिखा रही है और यहाँ पे कितने लाभार्थियों को हमने THR दिया वो भी संख्या यहाँ पे ज़ीरो दिखा रही है। जैसे कि आज हमने कोई भी लाभार्थियों का एंट्री THR वाले फॉर्म में नहीं किया है तो चलिए यहाँ पे ज़ीरो दिखा रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कुल लाभार्थियों की जो संख्या है वो ज़ीरो क्यों दिखा रही है और यहाँ से अगर आप लोग THR का फॉर्म भरने जा रहे होंगे तो आपको यहाँ पे एरर भी देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप लोग इस ऑप्शन पे क्लिक करके जाते हैं यहाँ पे THR का फॉर्म भरने, तो यहाँ पे एरर देखने को मिल जा रहा है और कोई भी लाभार्थी का डाटा यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से आप लोग जो भी लाभार्थी हैं उनका THR आसानी से भर सकते हैं, चाहे अगर आप लोग 18.0 के अपडेट में काम कर रहे हो या फिर पिछला जो अपडेट था 17.1.1 वाले अपडेट में अगर काम कर रहे हो तो कोई बात नहीं है, आप लोग दोनों अपडेट में आसानी से THR का फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपने 18.0 अपडेट नहीं किया है तो इसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो पहले से ही दो तीन वीडियो बनाया हुआ है, मेरे चैनल पे जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आपको THR का फॉर्म भरना है। वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आती है तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा बहनों तक। और चैनल को यदि आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल का नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो जैसे कि अगर आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में THR का जो फॉर्म है वो होम पेज से भर रहे होंगे तो आपको एरर देखने को मिल सकता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आप लोग होम पेज के बगल में जो सेकंड नंबर ऑप्शन है यहाँ पे बेनिफिशरी वाला, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन होके आ जाएगा। जो पिछला अपडेट भी आप लोग 17.1.1 वाले वर्जन में आप लोग देख पाएंगे कि इसी प्रकार से ऑप्शन खुल के आता था। तो इस प्रकार से आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है कि जिस लाभार्थी को हमें THR का फॉर्म भरना है, जैसे कि प्रेग्नेंट वुमेन, लैक्टेटिंग मदर और छः माह से तीन साल वाले बच्चे को हम लोग THR देते हैं, तो किसी एक फॉर्म को हमें ओपन कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे लैक्टेटिंग मदर वाला जो कैटेगरी है उसको हम लोग ओपन करते हैं, जो धात्री माता की कैटेगरी है, ठीक है। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे कि थ्री डॉट पे जाएंगे। थ्री डॉट पे जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा add and growth nutrition details, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे थर्ड नंबर ऑप्शन जो है न्यूट्रिशनल इंटरवेंशन यानी पोषक हस्तक्षेप वाला जो ऑप्शन है, आप लोगों को इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार से एक पेज खुल के आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे इस बॉक्स वाले ऑप्शन पे चेक मार्क लगा देना है। लगाने के बाद आपको यहाँ पे 25 डेज़ के लिए हम लोग लाभार्थी को THR देते हैं तो 25 यहाँ पे ऐड कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो भी वो लाभार्थी स्वास्थ्य सेवा प्राप्त कर रही है उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जो नीचे सबमिट वाला ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करते हैं तो record creation in progress, please check after some time. तो ये आपका जो रिकॉर्ड है वो सेव हो चुका है कि आपने जो भी लाभार्थी को THR दिया है उसका रिकॉर्ड सेव हो चुका है। फिर उसके बाद यहाँ पे उसी लाभार्थी के थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे add and growth nutrition details पे आके देखेंगे तो यहाँ पे आपका जो THR का फॉर्म है वो यहाँ पे ग्रीन सिग्नल देखने को मिल जाएगा, यानी आपका THR यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। और अगर आपका यहाँ पे ग्रीन टिक नहीं होता है तो आपको डरना नहीं है, आपका यहाँ पे कुछ देर के बाद यहाँ पे ग्रीन टिक दिखाने लगेगा। आप लोगों को एक बार यहाँ पे सिर्फ एंट्री करके छोड़ देना है, ठीक है। फिर से आते हैं यहाँ पे हम लोग होम पेज पे और होम पेज पे आके देखते हैं कि जो लाभार्थी को हमने THR दिया उसका यहाँ पे एंट्री दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है। तो देख सकते हैं कि अभी भी हमारा यहाँ पे जो ऑप्शन है जीरो ही शो कर रहा है। तो इसको देख के आप लोगों को डरना नहीं है। जिस प्रकार से आप लोग यहाँ पे THR की एंट्री पहले करते थे उसी प्रकार से आपको करके छोड़ देना है। अगर वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन जरूर सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।